तो कुछ डाउट है, ठीक है, तो अब हम वो लेके चल रहे हैं। तो इस डाउट में ये बोल रहा है कि एक तुम्हारे पास ना ऐसा प्लेन है, ठीक है, और just give me one sec, एक इस तरीके से दे रखा है और ये एक इस तरीके से दे रखा है, ठीक है। ये हमारे पास एक ऐसा सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर ना एक ऑब्जेक्ट ऐसे स्टैंड हो रखा है ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे पुल्ली है और वो इस तरीके से, तो मतलब ये मेरे पास इस तरीके से यहाँ पे पुल्ली लगी हुई है एक ऐसे, और इसका वेट मतलब इसका जो एक रस्सी से वो यहाँ पे और यहाँ पे एक दूसरा वेट है, ठीक है। तो ये मेरे पास M2 दे रखा है, ये मेरे पास M1 दे रखा है, ये मेरे पास एक थीटा है। क्वेश्चन कह रहा है two bodies M1 and M2 are connected by a light string going over a smooth light pulley at the end of an incline, ठीक है। तो ये एक पुल्ली से अटैच है मेरे पास। कह रहा है the M1 lies on an incline plane and M2 hangs vertically, right, दिख रहा है सामने M2 तो वर्टिकली हैंग हो रखा है और ये इंक्लाइन प्लेन पर है M2 वाला, M1 वाला। कह रही थी system is at rest, system is not moving, मतलब ये पूरा का पूरा अपने आप में रेस्ट में है। Find the angle of the incline, तो यार मुझे ना एंगल बताना है, तो अब अगर मुझे एंगल बताना है तो तुम जरा बताओ एंगल हम कैसे निकाल सकते हैं by using the free body diagram. अगर तुम सब फ्री बॉडी डायग्राम को ध्यान से देखोगे तो जरा मुझे एक बात बताओ, अगर M2 नीचे है तो अब इसके अंदर टेंशन तो हर डायरेक्शन में लग रही है, तो हम देखो इसका वेट नीचे लग रहा है, तो अगर इसका वेट नीचे लग रहा होगा M2G, तो टेंशन कहाँ कौन सी वाली लेंगे, नीचे वाली ऊपर वाली?
सर एक और बार बोलेंगे आपने क्या बोला था?
अगर इसका वेट नीचे लग रहा है तो अब इस रस्सी की यहाँ पे मैं टेंशन को ऊपर वाली लूं या नीचे वाली टेंशन लूं?
सर ऊपर वाली सर ऊपर वाली।
ऊपर।
क्योंकि हाँ अपोजिट सेम में भी लग सकता है, लेकिन वो तो हम जान, रस्सी टूट नहीं रही है तो अपोजिट और सेम नीचे सब जगह पे
ऊपर अपोजिट लगता है।
हाँ स- हाँ सर।
लग रहा है ना, लेकिन हम लेंगे कौन सी वाली
ऊपर वाली।
ऊपर वाली।
ताकि बैलेंस कर सके, ठीक है, दोनों साइड लगता है तभी तो रस्सी टूट नहीं रही, जहां पे भी टेंशन ज्यादा हो गई वहां पे रस्सी टूट जाएगी, ठीक है। अब इस वाले पे आते हैं, तुम लोगों को पता है अगर ये M1 है, लेकिन भाई ऑब्जेक्ट को तुम कैसा भी कर दो वेट तो हमेशा नीचे ही लगता है। तुम ऑब्जेक्ट को टेढ़ा मेढ़ा कैसे, मैं मान लो ये कार्तिक आया कि सर कुश्ती लड़ोगे, मैंने कहा, तो मैंने इसको एक हाथ से टेढ़ा मेढ़ा उछाल दिया, गोल गोल घुमा रहा हूं मैं इसे, ऐसे पूरा रोटेट कर दिया कार्तिकेय को, तो वेट तो मेरे हाथ पे ही आएगा ना, चाहे मैं इसको कैसे भी कर दूं टेढ़ा मेढ़ा ऊपर नीचे, तो वेट तो मेरे, मेरे हाथ पे नहीं उंगली पे ही आएगा, ठीक है, बहुत हल्का था। तो इसका मतलब अब ये वेट हमेशा नीचे ही आएगा। अब जरा बताओ मुझे इसका नॉर्मल कहाँ जाएगा, ऐसे तो जाएगा परपेंडिकुलर, नॉर्मल हमेशा परपेंडिकुलर जाता है।
उसके एकदम सीधे।
अच्छा, और इस पूरे के टेंशन कहाँ पे जाएगी, अगर ये ऐसे करके तो इसकी टेंशन हम ऐसे बनाएंगे। बोलो प्यारे प्यारे बच्चों, अब अगर इसकी टेंशन ऐसे तो जरा मुझे एक बात बताओ, अगर मैं इसी के अंदर एक चीज देखूं कि अगर वो थी, मुझे थीटा निकालना है, तो जरा मुझे एक बात बताना, जितना एंगल ये हुआ है तो यही तो थीटा होता है हमेशा, ये, ये इतना ही तो ये थीटा होता है, मैंने बताया भी था भाई।
हाँ।
अगर तुम इसको इंक्लाइन प्लेन को नीचे ले आओगे तो ये थीटा बिल्कुल बंद हो जाएगा।
Yes sir.
अब जितना तुम उसे ऊपर लेकर गए हैं उतना ही तो आएगा, राइट? ये मैंने पहले बताया भी था भाई। ये दो ऐसे क्यों हो गए? क्योंकि जितना एंगल तुमने उसे उठाया उतना ही ये एंगल बनकर आया, राइट एवरीबॉडी? ठीक है।
Yes sir.
तो अब जरा मुझे एक बात बताओ, अगर ये मेरे पास एन है, ये मेरे पास theta one M G two है, और तो मैं यहाँ पे एक इक्वेशन बना सकता हूँ। पहली बात तो इसको देखो यहाँ पे, तो टेंशन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम टू जी। टेंशन तो दोनों में सेम ही लगती है भाई, जितनी इसमें लग रही होगी वो रस्सी तो सेम ही है। अच्छा, इस वाले के लिए टेंशन क्या आएगा जरा देखना, अगर ये एम टू जी मेरे पास थीटा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरे पास एम वन कॉस थीटा, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास M two M one G sine theta. अरे भाई ये M one G cos theta हुआ ना, जिसके साथ थीटा अटैच रहता है वो कॉस और जिसके साथ नहीं होता वो साइन।
Yes sir.
अब ये वाला अपोजिट और ये वाला अपोजिट आपस में कैसा है, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में है, राइट? तो अगर ये अपोजिट डायरेक्शन है तो मैं क्या, हाँ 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 हाँ,
सर सर एक चीज बस एक चीज सर ये थीटा एक और बार बता देना सर।
ये वाला थीटा क्यों हुआ?
हाँ सर।
अच्छा
नाइन्टी माइनस थीटा वाला सीन है।
नहीं नहीं, कोई 90 माइनस थीटा वाला सीन नहीं है।
ठीक है सर ठीक है आप बताइए।
मुझे एक बात बताओ, ये जो ऊपर इंक्लाइन प्लेन है ना, इसको नीचे लेकर आते जाओ, नीचे लेकर लाओगे, नीचे लेकर आ गए सरफेस पे, तो ये एम वन जी और M one G cos theta एक नहीं हो जाएगा? लाओ जरा उसे नीचे।
M one G sine theta को सर।
हाँ एम वन जी, अरे भाई हमेशा ना ये फिक्स्ड होता है, जब भी तुम ये दो सरफेस को इस तरीके से इंक्लाइन करते हो ना, तो जितने एंगल पे तुम इंक्लाइन करोगे उतना ही तो ये भी इंक्लाइंड होगा। भाई देख, ये हमेशा नीचे ही लगता है, एम वन जी यहाँ पर हो या यहाँ पर हो, तो जितना एंगल तुमने इसको कराई ये भी तो उतना एंगल इंक्लाइन होगा।
हाँ सर।
एक्सपेरिमेंटली समझो ना, जैसे जैसे मान लो ये पेन है भाई मेरा, देख, देख ये अभी ये एक सरफेस है और ये पेन नीचे है। अब जितना इंक्लाइन मैं इस सरफेस को करूंगा ये भी तो उतना इंक्लाइन होगा ये पेन।
मतलब सर समझ गया सर मैं जितनी वो एज पे है सर उतना ही इंक्लाइन वो वहां पर भी।
हाँ हाँ, ये इसके साथ फिक्स्ड है। तो जितना जितना अगर मान लो तुमने इस सरफेस को 90 डिग्री उठाया तो ये पेन भी तो मतलब सॉरी 30 डिग्री अगर तुमने इसे उठाया तो पेन भी तो 30 डिग्री एंगल गया ऐसे।
हाँ सर समझ गया समझ गया।
ये प्लेन है, ये 30 डिग्री ऐसे चला गया, ठीक है। अब अगर यहाँ पे पेन है ये, तो जब ये सरफेस 30 डिग्री गया है तो इस पेन ने भी तो वर्टिकल से 30 डिग्री एंगल बनाया होगा, वही तो है ये, ठीक है।
Yes sir. Okay sir.
तो ये एम वन जी को, अब जरा मुझे एक बात बताओ, तो ये वाला टी अपोजिट है, ये वाला इसके अपोजिट है, तो इसके, इसको देख के क्या बोलूंगा मैं, T is equal to M one G cos theta sine theta
Sir cos theta normal है ना?
Sine theta.
Sine theta.
Sir सर मैं सर मैं नॉर्मल सोचने लगा मुझे लगा आप नॉर्मल पूछ रहे हो सर.
Opposite देखो कार्तिकेय। नॉर्मल नॉर्मल कुछ नहीं होता है। M one G sine theta ठीक है?
Sine theta.
अब टी की वैल्यू क्या हम पहले से ही निकाल चुके हैं? रख दो इसमें।
हाँ।
M two G is equal to M one G sine theta तो जी से जी cut जाएगा।
Sine theta is equal to M two by M one.
तो इसका मतलब ये मेरे पास क्या आ जाएगा? M two by M one is equal to sine theta तो मैं निकालना क्या था?
Theta.
Theta.
तो थीटा is equal to क्या हो जाएगा? Sine
Sine inverse.
Sine inverse.
inverse M two by M one यही आंसर है। ठीक है प्यारे प्यारे
Sir हमें नॉर्मल नॉर्मल भी निकालना है सर।
क्या नॉर्मल निकालना है? अच्छा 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 ओ ओके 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 अगर मुझे नॉर्मल निकालना है तो जरा बताना नॉर्मल के अपोजिट कौन है?
सर हमें हाँ। और sir sir M one G cos theta.
M one G cos theta.
अब अगर तुमने ये M one G cos theta है तो यहाँ पे अब हम क्या कर सकते हैं? आ, देखो यहाँ पे अगर तुम्हारा M one G cos theta निकल के आ चुका है तो जरा एक बात बताना। अगर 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 क्या वैल्यू निकालनी है क्या? एक सेकंड क्वेश्चन में क्या लिखा है?
Sir नहीं सर हमें हमें हाँ रिलेशन निकाल
अच्छा रिलेशन निकालना है एम वन और एम टू के। ठीक है ठीक है ठीक है।
सर क्या हम इसे ऐसे नहीं कर सकते कि मासेस के रेशियो में एक्सप्रेस कर दें?
सर नॉर्मल को तो हम लोग एम ही लिखते हैं ना।
प्यारे प्यारे बच्चों जरा मुझे एक बात बताओ। अगर sine theta is equal to M one M two upon में एम वन आया है तो जरा बताना कॉस और साइन के बीच में क्या रिलेशन होता है?
इनवर्स हो जाएगा मतलब।
कॉस स्क्वायर को हम क्या ले सकते हैं? वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा होता है, बताओ।
हाँ हाँ सर होता है।
Sine square plus cos square is equal to one होता है तो यही तो बनेगा। अब जरा बताना कॉस स्क्वायर थीटा अगर बताना है तो साइन थीटा को मैं क्या लिख दूँगा अब? एम टू अपॉन में एम वन लिख सकते हैं साइन थीटा की जगह पे, ठीक है, यहाँ से आया ये।
यस सर.
तो अब बस हो तो निकल तो गया भाई एम वन ये रहा जी ये रहा, और कॉस थीटा की जगह पे क्या आ जाएगा? वन माइनस का एम टू अपॉन में एम वन हो जाएगा राइट अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर ले भाई तो एक सेकंड एक सेकंड अरे स्क्वायर नहीं लगाया।
यस हाँ सर वही वही।
साइन स्क्वायर थीटा होता है ना स्क्वायर तो स्क्वायर लगाएँगे तो ये क्या हो जाएगा? जरा बताना। अच्छा क्या मैं m1 को कॉमन निकाल लूँ? तो m1 स्क्वायर कॉमन मल्टीप्लाई होने के बाद वो कॉमन निकल जाएगा।
हाँ सर निकाल लो।
तो m1 से m1
कैंसिल हो जाएगा।
तो फिर मेरे पास क्या बचेगा सिर्फ़ g under root m1 का स्क्वायर माइनस एम टू का स्क्वायर यही तो बचेगा। अरे भाई, वो मल्टीप्ल क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद कॉमन निकालते हैं ना। नहीं आ रहा समझ में।
हाँ सर आ गया आ गया।
ठीक है तो बस यही रिलेशन है मेरे पास। किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर प्यारे प्यारे बच्चों? आस्था, माइका,
No sir.
सर लेकिन अपॉन में एम वन भी तो आएगा।
क्यों?
सर आपने एम वन कॉमन लिया ना एम वन स्क्वायर थोड़ी कॉमन लिया है।
मेरे भाई, थोड़ा सा मैथ भी लगा लो।
ये वन माइनस का एम कॉस थीटा को मैंने ये लिख दिया था एम वन एम टू ये। अब जरा मुझे एक बात बताओ, एम वन जी ये अंडर रूट करोगे तो एम वन क्रॉस मल्टीप्लाई होगा या नहीं होगा? एम वन का स्क्वायर माइनस एम टू का square divide by M one का स्क्वायर हो जाएगा।
हाँ सर।
अबे इसकी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करनी नहीं आती क्या? इसकी इससे, इसकी इससे, नीचे की नीचे से नहीं आ रहा समझ।
हाँ सर हो गया हो गया। हाँ सर हो गया, ये सिंपल माइनस किया है सर आपने।
माइनस नहीं भाई, ये बहुत सिंपल चीज है।
सर आप इसको one minus M two by M one के होल स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हो? क्रॉस मल्टीप्लाई डायरेक्ट डिफरेंस ले लेते हैं सर, जब भी तो वही बात हो रही है सर जो आप कह रहे हो।
एक सेकंड हो जाओ, मतलब मेरे को यकीन नहीं हो रहा कि मुझे बताना पड़ रहा है, पर मैं तुमको नहीं बोल रहा हूँ, मैं अपने आप को ही बोल रहा हूँ कि मैं ये, ये सिंपल सी चीज करा रहा हूँ। एम वन जी है, जरा बताना इसे, अगर ये एम वन का स्क्वायर है नीचे तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा ऊपर, क्रॉस मल्टीप्लाई,
हाँ M M one square minus M two का square upon M one square.
ठीक है। अब इस नीचे वाले एम वन को स्क्वायर को मैं बाहर निकाल लूं क्योंकि रूट तो पूरे में लगा हुआ है, तो ये बाहर निकल जाएगा तो क्या हो जाएगा, एम वन निकल जाएगा, एम वन से एम वन कट जाएगा,
हाँ यस सर। यस सर।
तो क्या बचेगा जी, यही तो बचेगा,
हाँ सर।
तो यही तो लिखा था पहले।
अरे सर आप माइनस को मुझे लगा आप मल्टीप्लाई कह रहे हो सर, उसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे।
ठीक है, अब समझ में आ गया।
हाँ सर, थैंक यू सर।
ठीक, वैसे तुमने
एक सेकंड पीछे कर, एक सेकंड पीछे कर लीजिए।
अच्छा अच्छा, इसने एक क्वेश्चन और पूछा था, लेकिन वो क्वेश्चन एक्चुअली आता नहीं है, ठीक है, वो बहुत ही वैसे भी गंदा क्वेश्चन है, तो मेरे को कराने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्चुअली वो एग्जाम में इतना आता है नहीं, ठीक है, बट स्टिल इसने पूछा है तो मुझे लगता है कि वो मुझे करा देना चाहिए, मेरी अंतरात्मा कह रही है। ठीक है, पहले सारे बच्चे क्वेश्चन सुन लेंगे क्योंकि क्वेश्चन सुनने में ही तुम्हें अजीब सा लगेगा, तो पहले सारे बच्चे क्वेश्चन सुन लें। एक ब्लॉक है A of mass M is tied to a fixed point C on the horizontal table through the string passing through a massless smooth pulley B. अभी बताते हैं अभी, ठीक है, अभी चिंता मत करो। A force F is applied on the experimenter to the pulley. Show that if the pulley is displaced by the distance x, the block will be displaced by <laughs> ये चीज तो मैंने करवाई थी। <laughs> ठीक है, मैं बताता हूँ अभी। ये चीज मैंने एक बार जब तुमको न्यूमेरिकल करवाया था ना, ये वहां पे यूज भी हुई थी, अगर तुम लोगों को याद हो तो। Show that if the pulley is displaced by the x, अगर हम इसको x, the block will be displaced by the 2x।
Sir ये वो तो सर आपने सर जो मैंने पहले पूछा था सर उससे कह रहे हो आप सर?
जब सर क्लास में न्यूमेरिकल करा तब की बात।
एक सेकंड रुक जाओ। अब देखो, I guess, अब सब देखो, सारे ध्यान सुनना, क्वेश्चन क्या है।
ये एक पुल्ली है, कह रहा है ये अपने आप में ना एक मास है एम, ठीक है, और ये यहाँ पे इसे फिक्स्ड हो रखी है, इस वाले से फिक्स्ड हो रखी है, ठीक है।
यस सर, यस सर, बताया था।
एक मिनट सुन लो, सुन लो। और अब ये मेरे एक सेकंड सुन लो सारे बच्चे, ये मेरे पास एक फोर्स लगाया जा रहा है। तो अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक ब्लॉक है ए नाम का, ठीक है, एक ब्लॉक ए है of mass m is tied to a fixed point C, एक सी पॉइंट से टाइट कर दिया गया है on a horizontal table through a string passing around a massless smooth pulley. तो ये स्मूथ पुल्ली है अपने आप में, ठीक है। A force F is applied by the experimenter, जो एक्सपेरिमेंट कर रहा है, to the pulley. Show that if the pulley is displaced by the X, अगर इस पुल्ली को तुम खींच के लेकर आ जाओगे इधर की साइड एक्स, तो तुम्हें प्रूव करना है दी ब्लॉक, ये वाला जो ब्लॉक है ये टू एक्स मूव हो जाएगा। भाई अगर तुम इसे एक्स खींचोगे तो ये, ये एक तरह से दो में बट रहा है ना, अगर तुम इसे एक्स लेके जाओगे तो इधर भी रस्सी है इधर भी रस्सी है, तो इसको तो फिर डबल शिफ्ट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब अब ये अगर मैं अब, अब वाला डायग्राम बनाऊँगा तो अब ये कैसा डायग्राम बन जाना चाहिए, तो इसका मतलब मान लो अगर तुमने एक्स मूव करवाया है उसको, तो एक्स मूव करवाया है तो ये जो मास एम है ये अब टू एक्स मूव कर जाएगा, तो ये अब इधर की साइड आ गया होगा, राइट। और ये यहाँ पे पुल्ली है वाली, और ये यहाँ से लेकर यहाँ, मतलब इस वाले पॉइंट से ये एक्स मूव कर गई, तो एक्स मूव करने से ये एक्चुअली में टू एक्स मूव कर गया, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। तो ये मेरे पास दो चीजें हैं। एक काम करते हैं, यहाँ पे ना दो पॉइंट मानते हैं, जैसे कि अभी इस तरीके से समझो कि पहले ये मेरे पास बी सी से लेकर बी तक पॉइंट था, ठीक है। अब अगर ये मेरे पास सी से लेकर बी तक पॉइंट है तो मैंने मान लिया कि ये सी पॉइंट तो सी पॉइंट ही रहेगा, और ये पहले कहीं पे मान लो बी पर था, लेकिन अब ये एक नया पॉइंट बन गया है क्या, मान लो बी डैश, क्योंकि तुमने कितना मूव करवाया, एक्स मूव करवाया है ना तुमने, तो अगर तुमने एक्स मूव करवाया तो मान लो पहले वाला जो पॉइंट था वो ए था, ये रहा, और अब ये अभी लेता हूँ जो नहीं आता हूँ, हाँ ये मेरे पास कितना है, ए डबल ए डैश है मेरे पास, ठीक है। अच्छा यार just give me one minute, अगर मैं इस वाले क्वेश्चन को थोड़ा और क्लियर बनाऊँ तो थोड़ा ध्यान से देखना। मेरे पास मान लो यहाँ पे ये फिक्स्ड है, एक सेकेंड, मेरे पास ये वाली वो पुल्ली है, ये अपने आप में फिक्स्ड है, ठीक है।
ठीक है, और ये एक ऑब्जेक्ट लगा हुआ है एम इस वाली साइड पे, ठीक है। तो ये एम है और ये पुल्ली के साथ इस तरीके से है, और मैं इसे किसी पर्टिकुलर फोर्स से खींचूँगा। फोर्स का कॉन्सेप्ट है बाद में आएगा, क्योंकि अगर उसने एक्सेलरेशन पूछा है तो हम निकालेंगे। लेकिन अब तुमने क्या करा, इसको एक्स टाइम ज्यादा करवा दिया पुल्ली को। अब अगर तुमने इसको एक्स टाइम ज्यादा करवा दिया तो पुल्ली तो एक्स टाइम चल गई। अब अगर ये रस्सी उधर की साइड चली गई तो फिर इस एम को ज्यादा खींचना पड़ेगा ना, तो अब ये एम कहाँ पर आ गया, अब ये एम आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो अब ये एम आ चुका है मेरा यहाँ पर। अब जरा मुझे एक बात बताओ, मान लो, मान लो कि ये मेरे पास पॉइंट था ए, ये था मेरे पास एक पॉइंट बी जहाँ पे पुल्ली थी, और ये था मेरे पास पॉइंट सी। तो भाई सी पॉइंट तो वही रहेगा, ठीक है। अब जो मेरे पास पुल्ली शिफ्ट हो गई है, देखो पहले पुल्ली कहाँ पर थी, यहाँ पर थी कहीं पे। मान लो कि पहले की जो पुल्ली थी ना वो अपने आप में कहीं पे बी पॉइंट था, ठीक है, मान लो यहाँ पर बी पॉइंट था, तो हमने उसे शिफ्ट किया, क्या एक्स शिफ्ट किया, तो, अ, एक्स टाइम शिफ्ट किया, तो अब वो नई पोजीशन पे आ गई होगी, मान लो बी डैश। तो बी से लेकर बी तक ये मेरे पास एक्स पॉइंट पे शिफ्ट आ गया। तो मुझे यही प्रूव करना है कि ये ए और ये जो ऑब्जेक्ट था ये ए से कहाँ पर आ गया, ए डैश पर, ठीक है, मतलब पहले वाला जो ए था वो ये था, तो अब हमें ए से ए, ए से लेकर ए डैश में कितना डिफरेंस आया, टू एक्स का, ये प्रूव करना है। समझ में आया? पुल्ली को तुमने चलाया एक्स टाइम, ऐसे रस्सी खींचा इसको एक्स डिस्टेंस तक, लेकिन ये जो ए है ये टू एक्स टाइम खिंच जाएगा, ये प्रूव करना है। समझ में आ गया कि क्या प्रूव करना है? स्नेहा, स्नेहा समझ में आया? आस्था, अदिति, वैष्णवी समझ में आया क्या प्रूव करना है?
हाँ सर आ गया।
क्यों? क्योंकि भाई जब तुम एक्स चलोगे तो वो एक्स पुल्ली का ये वाला भी एक्स है और ये वाला भी एक्स है, एक्स एक्स एक्स्ट्रा चला ना, तो एक्स एक्स एक्स्ट्रा चला तो टू एक्स हो गया ना वो, तो फिर इस, इस ऑब्जेक्ट को कितनी रस्सी देनी पड़ेगी उसको,
Yes sir.
Sir two x.
two X देनी पड़ेगी, क्योंकि इधर भी और इधर भी है, तो वो तो टू एक्स का ही डिस्टेंस ट्रेवल करेगी ना, ठीक है। तो अब इसीलिए अब मुझे एक बात बताओ, ये रस्सी कितनी है, ये पूरी रस्सी कितनी है जरा बताना एक बार, कहना ही से इधर ये पूरी की पूरी रस्सी, हाँ BC
Two.
C B.
Plus AP A B, जो टोटल डिस्टेंस है वो क्या है, बीसी टोटल रस्सी, भाई रस्सी क्या रस्सी की लेंथ चेंज हो जाएगी क्या?
हाँ सर हाँ।
रस्सी तो उतनी ही है ना, कितना भी खींचो तो रस्सी तो रस्सी रहेगी, तो बीसी प्लस ए बी हो जाएगा, ठीक है।
नहीं सर।
अब अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो ये रस्सी अब तो चलो अब रस्सी खिंच गई है, यहाँ पर आ गई ए डैश पे, तो अब यहाँ इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाना चाहिए, B dash C plus B dash A dash, नहीं आया समझ? अरे भाई रस्सी देखो ना, ब्लैक वाली रस्सी, अब वो पहले यहाँ पर थी, अब जब तुमने एक्स चला दिया तो वो यहाँ पर आ गया, तो अब रस्सी इतनी तो हुई, ये दोनों रस्सी एक ही तो है,
हाँ सर हाँ सर.
ठीक है। जितनी ये B C plus A B है, ये इतनी खींचने के बाद है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना, क्या मैं बी सी को कुछ लिख सकता हूँ, मतलब बी डैश, अ, सी को, B dash, B dash C को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो मैं लिख सकता हूँ
Sir C B C plus B B B dash.
Very good, B C plus B B dash, ठीक है। और बी डैश ए डैश को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो ये बी पॉइंट यहाँ पे कहीं पे ये रहा, ये, ये तो ये बी पॉइंट यहाँ पे है ना, तो बी डैश ए डैश को मैं क्या लिख सकता हूँ, बी डैश ए डैश को मैं क्या लिख सकता हूँ, B dash B,
Sir plus A A dash B.
Very good, बिल्कुल सही, प्लस ये वाला, ठीक है, ए डैश बी। अब ये दोनों डिस्टेंस आपस में बराबर है या नहीं, जो ये था वही तो ये भी था, वैसा खेल किया गया है ना खींचने वाला, तो पॉइंट अलग अलग हो गए हैं बस। अच्छा तो इसको जरा लिखो, B C plus A B, तो क्या बी सी से बी सी कट जाएगा,
हाँ सर कट जाएगा बिल्कुल।
ठीक है। अब ए बी बचा है यहाँ पे, अच्छा अगर यहाँ पे ए बी बचा है और एक से ए बी तो नहीं कट पाएगा। अच्छा ये, ये भी, ये भी बी बी डैश है, ये भी बी बी डैश है, तो ये टू बी डैश हो जाएगा, two B B D, two B B dash.
Yes sir.
अच्छा और वो क्या हो जाएगा, ए डैश बी। अच्छा ये ए बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो सारे बच्चे इस वाले डायग्राम में देखो, इस वाले A B,
Sir A A dash plus A dash B
इस वाले ए बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो ए बी को मैं लिख सकता हूँ ना ए ए डैश, मतलब फ्यूचर और पास्ट दोनों का यूज कर रहे हैं हम, पहले क्या था और अब क्या हो गया, एक एक पॉइंट का ध्यान रख रहे हैं।
plus.
तो अब बताओ यहाँ से क्या कट जाएगा, A dash B A dash B cut जाएगा। तो अब ये क्या आ गया जरा देखना, A A dash is equal to two B B dash, A A dash is equal to two B B dash हुआ या नहीं हुआ?
Yes sir हुआ।
Yes sir.
इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है अगर बी बी डैश एक्स होगा, अगर बी बी डैश एक्स होगा तो ए ए डैश टू एक्स नहीं हो जाएगा, यही तो प्रूव करना था। अरे भाई अगर बी बी डैश पांच है, अगर बी बी डैश पांच है तो जरा बताना फिर, अगर बी बी डैश पांच हो गया तो ए ए डैश कितना हो जाएगा, दस हो गया।
हाँ सर मैं सर दस।
Two point five.
यही तो प्रूव करना था। अगर तुम इसको पांच खींच रहे हो तो इ-, इसका मतलब ये ए ऑब्जेक्ट ए डैश पे आने पे कितना डिस्कवर हो जाएगा फिर, दस।
सर दस कर रहा है क्योंकि सर उधर दो है ना सर।
हाँ क्योंकि वो दो है, उ-, आधा उधर आधा उधर,
सर आपने तो बड़ा अच्छा समझा दिया सर।
ठीक है। किसी को आया, चुप हो जाओ, बताओ। अच्छा मान लो, देखो अब इसको इस तरीके से समझो, जैसे मान लो
तो तारीफ भी नहीं कर सकते।
ये पुल्ली है, ठीक है, ये इस तरीके से। अब तुम क्या कर रहे हो, मान लो कार्तिकेय यहाँ पर है और ये इस पुल्ली को पकड़ रखा है, ये रस्सी दे रहा है इसको, ठीक है। अब ये चाहता है कि ये पुल्ली को मैं रस्सी दूं तो ये पुल्ली ऊपर जाना चाहती है, रस्सी दोगे तो ये ऊपर चली जाएगी। तो ये चाहता है कि ये इस वाली हाइट से ना पांच ऊपर चली जाए, मतलब पांच डिस्टेंस ऊपर चली जाए। तो अगर इसे पांच डिस्टेंस ऊपर ऊपर भेजना है इस पुल्ली को, तो इसे कितनी रस्सी छोड़नी पड़ेगी? इसको कितनी रस्सी छोड़नी पड़ेगी अगर इसे पांच हाइट तक ऊपर लेके जाना है तो?
सर दस।
क्यों? क्योंकि क्योंकि पांच पांच हिस्सा ये वाला है और पांच हिस्सा ये वाला है, तो पांच और पांच मिलके दस बन जाएगा ना ऐसे।
हाँ सर।
तो यही तो प्रूव करा है यहाँ पे, बस वही चीज जो वर्टिकल है वो ऐसी हो गई है हॉरिजॉन्टल। आया समझ में प्यारे प्यारे बच्चों?
सर क्या मतलब ये क्वेश्चन सर कंसेप्ट कंसेप्चुअल है ना सर मतलब इसके यूज हो सकते हैं ना सर कहीं कहीं पर छोटे
हाँ हाँ, ये हुआ था एक बार, मैंने क्वेश्चन करवाया था तुमको इस पे, यहाँ पे प्रूव हो रहा है।
अच्छा सर ठीक है
ठीक है भाई, किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर?
no sir thank you sir.
कोई कुछ बोल नहीं रहा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे इसने एक चीज और बोल रही है, अब ये वो चीज क्या बोल रहा है, ये ये एक चीज ये बोलना चाह रहा है कि अगर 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 मैं इसके अंदर एक्सेलरेशन निकालना चाहूं तो क्या मैं एक्सेलरेशन निकाल सकता हूं? एक्सेलरेशन कैसे निकालूंगा? मेरी आवाज आ रही है?
हाँ सर आ रही है।
अगर मुझे एक्सेलरेशन निकालना होगा तो मैं एक्सेलरेशन कैसे निकालूंगा?
सर फोर्स की हेल्प से।
मुझे एक बात बताओ, अगर ये दो रस्सी है तो दो रस्सी के अंदर अगर ये पुल्ली का देखा जाएगा तो टेंशन एक हुई या दो हुई?
सर दो।
क्योंकि अगर ये फोर्स है मेरे पास तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि अगर ये मेरे पास एक फोर्स है तो एक टेंशन यहाँ, भाई अपोजिट टेंशन लेनी चाहिए या उसी डायरेक्शन में लेनी चाहिए, क्या लगता है?
सर दोबारा बोल दीजिए।
अगर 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 वो खींच रहा है उसको, ठीक है, तो अगर ये एक फोर्स से खींच रहा है तो मुझे एक टेंशन लेनी चाहिए या दो टेंशन लेनी चाहिए, क्या लगता है?
सर दोनों जबी तो सर वो टूट नहीं रही।
बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब अगर एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है, अच्छा एक सेकंड पहले जितने भी लोग हैं उनको ये समझ में आया कि ये टू एक्स और ये इसका क्या क्या रिलेशन हो गया? सारे बच्चे, स्वास्तिका, आस्था
Yes sir.
बोल नहीं रहे हैं, ठीक है।
Yes sir.
तो अब अगर तुम्हें ये चीज समझ में आ चुकी है तो अब हमें यहाँ पे फोर्स मतलब एक्सेलरेशन निकालना है। अगर ये क्वेश्चन मैं देखूँ तो, तो अगर ये इसके अंदर मुझे एक्सेलरेशन निकालना है तो एक सिंपल सी बात है कि अगर ये मेरे पास टेंशन है, अगर ये भी मेरे पास टेंशन है, तो जो फोर्स इज इक्वल टू होता है वो यहाँ पे force is equal to two T हो गया है, ठीक है। और जो मेरे पास एक्सेलरेशन होता है वो एक्सेलरेशन क्या होता है, force is equal to M A, force is equal to क्या है, एम ए होता है भाई, यहाँ पे यही तो है, ठीक है ना। तो फोर्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू टी लिख सकता हूँ क्या, टू टी, और यहाँ पे ये एम है, तो एक्सेलरेशन मेरा कितना हो जाएगा फिर, टू टी अपॉन में भाई यही तो है ना एम, एम और ये मेरे पास एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू मेरी ये आ जाएगी। ठीक है, यही था ना। एक सेकेंड,
सर इसको बाई टू भी तो कर देंगे शायद।
एक सेकेंड रुको, एक सेकेंड, एक सेकेंड, इसमें एक सेकेंड, तुमने क्वेश्चन भेजा है find the acceleration of the block and the pulley.
सर सर सर
इसके अंदर फिर of the block and the pulley. यार ब्लॉक का तो हमने ये निकाल लिया है, अब अगर अच्छा पुल्ली अगर मैं क्यों,
सर बाई टू कर देंगे ना सर। सर क्योंकि एक्सेलरेशन जो होती है, आप आपने खुद भी बताया था सर कि एक साइड पे अगर सर पूरे की सिस्टम की ए है तो सर इसको इंटू टू कर देंगे सर पुली के लिए, क्योंकि सर जब आपने बताया था दो साइड्स होती हैं तो अगर पूरे सिस्टम पे ए पड़ रही है तो एक साइड पे ए बाई टू, एक साइड पे ए बाई टू, तो सर पुली तो मेन सिस्टम है सर, उसमें पूरी एक्सेलरेशन पड़ रही है तो सर वो इंटू टू नहीं हो जाएगा सर, इसकी दुगनी।
अच्छा एक सेकेंड, एक सेकेंड, हम इस तरीके से कर सकते हैं। अच्छा इतना समझ में आ गया ना कि टेंशन दो लग रही है, ठीक है। अगर इसने पूछा है तो मैं एक यहाँ पे ये कर सकता हूँ कि मान लो अगर मैं बोलूँ कि ए, मुझे फोर्स निकालनी है तो इसका मतलब वो टेंशन प्लस टेंशन है, तो मेरे पास कितना हो जाएगा, टू टू टेंशन हो जाएगा फोर्स, तो इसका मतलब टेंशन कितना हो जाएगा वो मेरे पास एफ बाई टू हो जाएगा। अगर मैं, मैं अभी टेंशन निकालूं तो टेंशन मेरे पास एफ बाई टू हो चुका है। अब जरा मुझे एक बात बताना, टेंशन ही तो अपने आप में एक फोर्स होता है, और यहाँ पे पुल्ली पे जो मतलब जो पुल्ली एक्चुअली में खींच रही है वो टेंशन ही कोई टेंशन कोई तो खींच रही है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँगा कि टेंशन इज इक्वल टू मेरे पास कितना है यहाँ पे एम इंटू ए डैश, तो मतलब एक्सेलरेशन निकालना चाहूँगा तो tension is equal to M into A dash है, तो मेरे पास ए डैश कितना आएगा, ए भी बोल सकते हो उसे, तो ये मेरे पास हो जाएगा टेंशन अपॉन में एम, और टेंशन मेरा कितना है, मतलब अगर मुझे एफ के टर्म्स में निकालना होगा तो, तो ये मेरे पास हो जाएगा tension is equal to F by two, तो F by two, F upon में टू एम आ रहा है क्या कार्तिकेय?
हाँ सर एक्सेलरेशन यही आ रही है।
तो एक्सेलरेशन, इसका मतलब एक चीज बहुत बहुत साफ है कि अगर मुझे एक्सेलरेशन निकालनी है कि पुल्ली ने, पुल्ली जो बेसिकली को, को हम खींच रहे हैं, तो पुल्ली पे टेंशन क्या लग रही है, तो पुल्ली पे टेंशन मतलब अगर मुझे एक टेंशन को देखना होगा तो उस टेंशन का ही मुझे निकालना था एक्सेलरेशन, तो बस टेंशन मैंने निकाल ली, वो एफ बाई टू हो जाएगा। अगर टोटल फोर्स एफ है तो एक टेंशन के लिए एफ बाई टू लग रहा है, तो बस यहाँ पे आ गया मेरा एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन बाय द टेंशन हो जाएगा मेरा, सिंपल है। ठीक है भाई, याद रहेगा सब बच्चों को।
Yes sir.
और ऐसी अगर यहाँ पे देखना हो, चलो ये तो हो गया इसका। अब अगर मैं ऐसे पीछे देखता हूँ यहाँ पे, तो अगर मुझे इस साइड यहाँ पे देखना है, तो अगर ये फोर्स खींच रहा है, ठीक है, एक तो मैंने चलो निकाल लिया इस इस वाले मास के लिए निकाल लिया, ये जो एक पुल्ली का भी निकालना था, ऑब्जेक्ट का भी निकालना था, तो इस ऑब्जेक्ट पे एक टेंशन लग रहा है, तो अगर इस ऑब्जेक्ट पे एक टेंशन लग रहा है, ठीक है, तो मैंने उस टेंशन का तो निकाल लिया, ये रहा जो ऑब्जेक्ट वाला था। लेकिन अब पुल्ली वाला अगर मैं देखूंगा तो पुल्ली पे अगर टोटल फोर्स एफ लग रहा है तो इस एफ पे, एफ का मतलब क्या हो गया, एम ए, तो इस फोर्स की वजह से एक ए लग रहा है, तो अगर एक ए लग रहा है तो जरा बताना अब ये पुल्ली कितने लोगों को खींच रही है, दो को खींच रही है,
हाँ सर दो को खींच रही है।
मतलब पुल्ली की वजह से तुम एक काम करो, पुल्ली की वजह से एक ही एक्सेलरेशन हो गया और एक इस ऑब्जेक्ट की वजह से जो एक्सेलरेशन हुआ है वो कितना हो गया, उस पर टेंशन लग रहा था तो वो एफ बाई टू एम हो गया, ठीक है। वैसे तो एक्सेलरेशन वाला ठीक है, ये निकालने के लिए एक बार आ चुका है किसी एंट्रेंस एग्जाम में, ठीक है, लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सीबीएसई में प्रूव करने के लिए आ जाता है क्योंकि इसमें लिखना होता है। तो ये वाला अगर एक ऑब्जेक्ट के लिए देख रहे हो तो टेंशन इस तरीके से निकाली जाएगी, ठीक है, और अगर उसके लिए, ठीक है भाई। तो यहाँ तक किसी को भी कोई डाउट है इन क्वेश्चंस के अंदर?